नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. कल के लाइव सेशन में एक क्वेश्चन मुझसे पूछा गया था और उस क्वेश्चन को एक्चुअली पहले भी सेम व्यक्ति ने पूछा है और कुछ और लोगों ने इंग्लिश चैनल में भी पूछा है, तो मैंने उसको शेयर किया है क्योंकि वो रिलेटेड है नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ के टेम्पलेट से। नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ एक ऐसा अब्यूज़ है जो कि सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट है हील करने में, और इसकी जो काली छाया है ये लोगों पे आज के समय में ख़ास तौर से बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से फैली हुई है। फिर चाहे कोई खुद को स्टार सीड समझता हो या फिर ट्विन फ्लेम, लेकिन ऐसा देखा गया है कि बहुत से लोगों को एक अजीब तरीके का अकेलापन, एक अजीब तरीके का पेन, एक अजीब तरीके का स्ट्रगल फेस करना पड़ता है on a day to day basis. क्योंकि वैसे तो अगर आप नार्सिसिज्म का देखेंगे मीनिंग तो हिंदी में आता है आत्ममुग्ध। आत्ममुग्ध वो होता है जो सिर्फ अपने आप से प्यार करता है, खुद से बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला व्यक्ति। लेकिन शायद ये ट्रांसलेशन या ये शब्द इनकम्प्लीट है, क्योंकि नार्सिसिस्टिक का एक्चुअली मतलब वो होता है जो खुद से नहीं, खुद की पब्लिक इमेज से या खुद की सोशल इमेज से, सामाजिक छवि से बहुत ज़्यादा प्रेम करता है। जो भी इंसान इस तरीके का होता है उसको दुनिया की बहुत ज़्यादा परवाह होती है और अपनी कम, क्योंकि असली कारण यही है इस पेन का, इस अब्यूज़ का असली कारण यही है कि कुछ लोगों को, काफ़ी सारे लोगों की इस तरीके की प्रोग्रामिंग की जाती है कि उनको अपनी पब्लिक इमेज से इतना ज़्यादा प्यार होता है कि फिर अगर उस पब्लिक इमेज के बीच में कुछ और आ जाए, कुछ भी आ जाए, तो वो उसे बर्दाश्त नहीं कर सकते। और आज की युवा पीढ़ी या फिर कह सकते हो वो सारे लोग, हो सकता है कि बिल्कुल fresh young out of college ना हो, पर ऐसे लोग जो अभी इनर वर्क कर रहे हैं और ज़िंदगी में अब कुछ साल और आगे देख चुके हैं, जॉब कर चुके हैं, काम कर चुके हैं, डिवोर्स हो चुका है किसी का, या किसी ने शादी ही नहीं करी, या कोई रिलेशनशिप में है तो खुश नहीं है, एक तरीके के सच्चे प्यार की तलाश में है कई लोग, और ऐसे में उनको ऐसा लगता है कि उनके सबसे बड़े जो दुश्मन हैं, जो सबसे ज़्यादा उन्हें परेशान करते हैं, टॉर्चर करते हैं, वो उनके अपने लोग हैं, अपनी फैमिली के लोग हैं, ख़ास तौर से उनके माता पिता। अब हमारे शास्त्रों में, हमारे ग्रंथों में ये सिखाया गया है कि माता पिता भगवान होते हैं, उनकी पूजा करनी चाहिए। लेकिन आप ये भी देखिए कि हम एक ऐसे समय में पैदा हुए हैं जिसमें बहुत से माता पिता ऐसे काम नहीं करते कि उनकी पूजा की जाए। और आज के ज़माने में ही क्या, पहले भी ऐसा होता था कि किसी किसी के माता पिता बहुत ज़्यादा पब्लिक इमेज कॉन्शियस होते थे या खुद से इतना प्रेम करते थे कि फिर उनकी औलाद कितना भी तड़पे, रोए, दुख उठाए, कुछ भी करे, फ़र्क नहीं पड़ता था। और आज कई ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ से जूझ रहे हैं। जैसे कल मुझसे किसी ने क्वेश्चन पूछा कि मैम, मेरी मदर को असेंशन पाथ पे मैं ले जाना चाहती हूँ, काफ़ी बार उनको मेडिटेशन करने को बोला, गीता पढ़ने को बोला, पर उनका मन ही नहीं लगता, उनमें काफ़ी नेगेटिविटी है। फिर इसी व्यक्ति ने अगली बात इन्होंने यही लिखी है कि यस मैम, वो हर वक्त मैरिज के लिए प्रेशराइज करती है, बट थ्री डी से डिटैच हो चुकी हूँ, मन ही नहीं है। तो सिर्फ आपका ही नहीं, जो भी व्यक्ति थ्री डी वर्ल्ड से डिटैच होने लग जाता है वो सोचता है कि यार इन सब रिश्तों के चक्करों में तो मैंने आज तक इतना दुख उठाया है, अब जिन चीज़ों की वजह से मैंने दुख उठाया है, ये रिश्ते, नाते, प्यार, वफा और ये सारी दुनिया भर की बातें, तो फिर अब उसी चीज़ में मैं क्यों घुसूँ। और वैसे भी जब हम अपने चारों तरफ देखते हैं तो मोस्टली हमें इन रिश्तों में कोई ख़ास सच्चाई नज़र नहीं आती। जब इन रिश्तों में कोई सच्चाई है ही नहीं, जब कोई सुख है ही नहीं, तो एक समझदार व्यक्ति यही सोचता है कि फिर मैं ऐसी चीज़ में क्यों पड़ूँ खुद भी। तो आप देखिए दो पॉइंट्स इन्होंने बताए हैं। पहला तो ये कि इनकी मदर को खुद को असेंशन में इंटरेस्ट नहीं है बिल्कुल भी, तो वो इनको भी रोकती है। मैं तो आपको ये कहती हूँ कि मैंने ऐसे भी लोग देखे जो खुद तो मंदिर जाते हैं, खुद तो पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जब उनकी संतान एक अलग जोन में चली जाती है और कहते हैं कि नहीं अब हमें ये सब नहीं करना, अब हम इस दुनिया से थोड़ा अलग रहना चाहते हैं, अपनी दुनिया में रहना चाहते हैं, तो जो खुद धार्मिक होते हैं वो भी सपोर्ट नहीं करते। इसके पीछे कुछ कारण हैं। थेरेपीज़ में हम क्या करते हैं, जो ये नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ थेरेपी है जो कि विदेशों के बीच में बहुत पॉपुलर है, क्योंकि उन लोगों को उनकी कंट्री में थेरेपी बहुत नॉर्मल चीज़ होती है। उनके यहाँ तो गवर्नमेंट तक हर तरफ से प्रमोट करती है थेरेपीज़ को और अलग-अलग तरह के थेरेपिस्ट होते हैं। फिर भी वो एक स्पिरिचुअलिस्ट के पास क्यों आ रहे हैं, एक इंडियन के पास क्यों आ रहे हैं बार बार? क्योंकि उनको ये पता है कि उनकी कंट्री में ज़्यादातर उनको दवाइयाँ, गोलियाँ दी जाती हैं या उनसे सिर्फ बातचीत की जाती है, कोई ये नहीं कहता कि हम इसे जड़ से हटा देंगे। तो दोस्तों उनके देश में तो उनमें इतनी अवेयरनेस है कि अगर हम अपने ऊपर काम नहीं करेंगे तो हमारा सुधार नहीं हो सकता। उनके पास टूल्स नहीं होते। उनको ये जो सारी आजकल हम बातें करते हैं, कुंडलिनी असेंशन, चक्रा अलाइनमेंट, ये सारे वर्ड्स वहीं से आ रहे हैं, वही लोग इन शब्दों को यूज़ कर रहे हैं। हमारी कंट्री में अब जाके लोगों को रियलाइज़ हो रहा है कि हाँ कितना ज़रूरी है अपने पे काम करना, आंतरिक कार्य करना, जबकि हम इसी खजाने में बैठे होते हैं और इसी से निकले हम। हमारा देश जो है भारत विश्वगुरु रह चुका है और अब फिर से विश्वगुरु बन रहा है और भविष्य में भी भारत ही विश्वगुरु बनेगा, क्योंकि इस कंट्री की वाइब्रेशन ही इतनी हाई है। यहाँ पे इतने बड़े बड़े मास्टर्स, यहाँ पे इतने बड़े बड़े डीटीज़, गॉड्स एंड गॉडेसेस, पृथ्वी को क्रिएट करने वाले वो तक जन्म ले चुके हैं। यहाँ पे रीइंकार्नेट होते हैं बार बार इसी धरा पे, इसी पृथ्वी पे, जिस मिट्टी पे आज हम बैठे हैं। तो आप सोचिए कि इस मिट्टी में कितनी ताकत होगी। तो वो लोग इस मिट्टी की ताकत को जानते हैं और उसे अप्रिशिएट करते हैं। उनका भी कहीं ना कहीं जो इंडिजिनस कल्चर है वो ऐसा ही रहा है। उनके इंडिजिनस कल्चर में भी यही सब सिखाया बताया जाता है।
तो क्यों ऐसा होता है, क्यों आजकल इतने सारे लोग Therapy में आके बार बार यही कहते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर उनको किसी ने दुख पहुंचाया तो वो उनके अपने घर के लोग हैं और उनके अपने माता पिता हैं, उनके अपने रिश्तेदार हैं, उनके अपने बहुत क्लोज लोग हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? और वही लोग इनको अच्छे रास्ते पे जाने से रोकते हैं। बार बार मुझे लोग यही कहते हैं कि मेरे अपने ही घर के लोग मुझे ना सेवा करने देते हैं, ना मिशन वर्क करने देते हैं, ना मुझे ध्यान तपस्या साधना करने देते हैं, ना मुझे खुद पे वर्क करने देते हैं। ज़बरदस्ती मुझे कहते हैं कि शादी करो, शादी करो, बच्चे पैदा करो। जिन्होंने शादी कर ली तो उनको पीछे पड़ जाते हैं, बच्चे करो, बच्चे करो, बच्चे करो। ये कितना टॉर्चर देते हैं हमें, हमारी कोई बात नहीं समझते हैं, हमारे को कुछ सहानुभूति भी नहीं देते हैं, बस अपनी ही चलाते रहते हैं। कईयों ने मुझसे कहा कि उनके माता पिता ने ज़बरदस्ती उन्हें इंजीनियरिंग करा दी, ज़बरदस्ती उन्हें डॉक्टर की पढ़ाई करा दी, डॉक्टरी करा दी, मेडिकल की पढ़ाई करा दी, ज़बरदस्ती उन्हें ऐसे ऐसे करियर्स में और प्रोफेशंस में धक्के मार दिए जिसमें वो जाना ही नहीं चाहते थे, और आज वो फंसे पड़े हैं, वो दुखी हैं। तो ये सब क्यों हो रहा है और अब हमें क्या करना है? जो भी लोग असेंशन वर्क में हैं, इनर वर्क करना चाह रहे हैं, ये सारी रुकावटों से कैसे बचें? और ये तो कुछ भी नहीं, जैसा कि मैंने कहा कि अभी तो युग परिवर्तन हो रहा है, कलयुग से हम चढ़ते द्वापर में जा चुके हैं, लेकिन ये समस्या पहले भी आई थी भक्त प्रहलाद के साथ, क्योंकि भक्त प्रहलाद का पिता हिरण्यकश्यप बहुत ज़्यादा मटीरियलिस्टिक था और मटीरियलिज्म ही वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो नार्सिसिज्म को जन्म देती है और नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ में कन्वर्ट कर देती है। क्योंकि ये जितने भी माता पिता हैं ये खुद भी प्रोग्राम्ड हैं। इन्हें प्रोग्राम किया इनके माता पिता ने, इनके माता पिता को प्रोग्राम किया उनके माता पिता ने, समाज ने, सोसाइटी ने, एजुकेशन सिस्टम ने। लेकिन फिर लोग मुझे कहते हैं कि यार मेरे पे इतनी ज़्यादा गुजर रही, इतनी बीत रही है कि मैं क्या करूं, मुझे कैसे मैं अपने आप को ठीक करूं। तो जैसा कि मैंने कहा, Therapy में हम लोग एक एक सिचुएशन पे जाते हैं, एक एक पॉइंट पे जाते हैं, एक एक घटना पे जाते हैं। कई बारी जो घटनाएं होती है वो बचपन से जुड़ी हुई होती है। बचपन में इतना भयंकर लेवल का अब्यूज़ होता है बच्चों के साथ कि वो उनके साथ चिपक जाती, जुड़ जाती है। और दो तरह के नार्सिसिज्म होते हैं, एक वो जो एनेबल्ड नार्सिसिस्ट होते हैं और एक वो जो इग्नोर्ड किए गए होते हैं बच्चे। तो नार्सिसिस्ट भी दो तरह के संतानों को जन्म देता है। एक वो संतान जो उसकी फेवरेट है, जो उसी की तरह मटीरियलिस्टिक है। और ये फेवरेट संतान कैसे बनती है कि सिंपल सी बात है, हम एनर्जी बीइंग्स हैं, जिसको जो पसंद आता है वो उसी के साथ घूमता है। कौवे को कौवे ही पसंद आते हैं, कौवे को हंस नहीं पसंद आते, हंस को बतख नहीं पसंद आती, बतख को मोर पसंद नहीं आते, मोर मोर के साथ ही घूमती है या घूमता है, बतख बतख के साथ घूमती है। उसी प्रकार से जब एक ही घर में एक आध्यात्मिक बच्चा पैदा होता है और एक मटीरियलिस्टिक, और अगर माता पिता में से या दोनों या कोई एक आध्यात्मिक है तो आध्यात्मिक वाला ऑब्वियसली आध्यात्मिक की तरफ अट्रैक्ट होगा, उसकी तरफ ज़्यादा क्लोज हो जाएगा। और जो नार्सिसिस्टिक है, यानी कि जो दुनिया समाज से ज़्यादा जुड़ा है, जिसको संसार की ज़्यादा चिंता, वो उसके प्रति ज़्यादा क्लोज होएगा जो संसारिक है। और वो तो जब आप इनर वर्क करते जाओगे, आगे बढ़ते जाओगे, तो 10 मिनट के कॉन्वर्सेशन में आपको पता चल जाएगा कि कौन आध्यात्मिक है और कौन संसारिक है।
तो अब इस मुसीबत से कैसे निकलें? तो इसमें भी कुछ कैटेगरीज हैं दोस्तों जो इस वीडियो में मैं बताना चाहती हूँ। हो सकता है कल के लाइव सेशन में मैं बताती, बट लाइव सेशन में एक तो इतने सारे लोग थे और इतने सारे क्वेश्चंस थे, और दूसरा मेरा लाइव सेशन अब्रप्टली मुझे क्लोज़ करना पड़ गया, तो मैं उस पॉइंट को वहाँ तक नहीं ले जा पाई। इसलिए मैं अब ये live session, sorry not live, ये रिकॉर्डेड सेशन कर रही हूँ ताकि मैं ये बात आप लोगों को समझा सकूँ। तो जो भी संतान इग्नोर किया जाता है वो अट्रैक्ट कर लेता है एनेबल नार्सिसिस्ट को। एनेबल नार्सिसिस्ट वो नार्सिसिस्ट है जिसको कि बहुत ज़्यादा पैम्पर किया गया है, उसके ही नार्सिसिस्टिक पेरेंट ने या माता ने या पिता ने बहुत पैम्पर किया है, बहुत ध्यान रखा है, उसको बहुत प्रिविलेज्ड बना दिया है। वो भले ही किसी के लिए कुछ ना करे, बट उसकी हमेशा दूसरों से उम्मीद रहती है कि उसके लिए सब करें। वो भले ही किसी की मदद करने ना जाए किसी मुसीबत में, किसी इवेंट में, किसी सिचुएशन में, किसी सर्कमस्टांस में, मगर जब वो किसी सर्कमस्टांस में होगा तो उसकी उम्मीद रहेगी कि मेरी मदद करने सब आएँ या मेरी केयर सब करें। और उसका एक एटीट्यूड भी होता है कि मुझसे तो सब प्यार करते हैं क्योंकि मैं तो हूँ ही इतना अच्छा। जैसे हमने बहुत बारी सुना है पापा की परी, या जैसे हमने बहुत दफ़े सुना है माँ दा लाडला। अब आजकल पापा की परी और माँ दे लाडले दोनों ही बिगड़ रहे हैं, ये कुछ ज़्यादा ही बिगड़ गए हैं, ठीक है। तो पॉइंट मेरा ये है दोस्तों, जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जब भक्त प्रहलाद के पीछे हिरण्यकश्यप हाथ धो के पड़ गया तो क्यों पड़ गया? क्योंकि भक्त प्रहलाद ने हिरण्यकश्यप की इमेज के अगेंस्ट जाके चीज़ करी। एक इतने बड़े राक्षस, एक मायावी का पुत्र होने के बावजूद प्रहलाद ने राम नाम जपना शुरू कर दिया, नारायण की भक्ति शुरू कर दी। राम नाम की दीक्षा देने वाले थे नारद मुनि। नारद मुनि कैसे आ गए सीन में? क्योंकि नारद मुनि ने प्रहलाद की माँ को देवताओं से बचाया था। देवताओं ने ये डिसाइड किया था कि जब प्रहलाद की माँ जब प्रेग्नेंट थी तो वो उन्हें कैद कर लेंगे। देवताओं ने प्रहलाद की माँ को कैद कर लिया था और उन्हें अपने पास बंदी बनाने जा रहे थे। तो नारद मुनि उस टाइम पे बीच में आए और बोले कि एक प्रेग्नेंट औरत के साथ तुम ऐसा नहीं कर सकते। नारद मुनि को हमेशा से नारायण नारायण करते हुए कॉमिक वे में दिखाया है, या फिर एक सबके बीच में लड़ाई कराने वाले एक कैरेक्टर की तरह दिखाया है हमारे ग्रेट बॉलीवुड ने। वही ग्रेट बॉलीवुड जिसने अकबर को ऋतिक रोशन बना दिया, मतलब ऋतिक रोशन जैसा हैंडसम बना दिया। जबकि अगर आप कभी भी पढ़ेंगे ऑनलाइन जाके देखेंगे कि अकबर एक्चुअली में कैसे दिखते थे, क्या था अकबर का स्वरूप, शक्ल, हुलिया, तो आप हैरान हो जाएंगे कि ऐसे ऋतिक रोशन वाली पर्सनालिटी फिर क्यों दे दी। क्योंकि बॉलीवुड कुछ भी कर सकता है। बॉलीवुड नारद मुनि को कैसे भी दिखा रहे हैं इतने सालों से, टीवी सीरियल्स वाले, बॉलीवुड वाले। बट नारद मुनि वो गुरु हैं जिन्होंने रत्नाकर को वाल्मीकि बना दिया। भक्त प्रहलाद आज जो भी बना वो उनके शिष्य थे नारद मुनि के। तो जिस भी इंसान को अपनी सोशल इमेज और संसारिक सुखों की ज़्यादा पड़ी है, उसके लिए आध्यात्मिक संतान एक मुसीबत है। आध्यात्मिक बेटा या बेटी दोनों एक बड़ी मुसीबत है, क्योंकि वो सांसारिक चीज़ें उनके लिए नहीं करेंगे, या जब तक करेंगे तब तक तो वो अच्छे लगेंगे उन्हें, बहुत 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 प्यार आएगा, बहुत उनके साथ टाइम स्पेंड किया जाएगा, हर चीज़ की जाएगी। पर जैसे उन्हें लगेगा नहीं अब ये जो संतान है इसने अपना जो फेस है वो बदल दिया है, अपना मुंह कहीं और मोड़ लिया है, ये किसी और डायरेक्शन में चले गए हैं ये बच्चे या ये बच्चा, एक या एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं कि फैमिली में, तो अब ये हमारे किसी काम के नहीं है। तो फिर शुरू हो जाता है torture. Three D, three D कह रही हूँ, थ्री डी भी कह सकते हैं, third degree torture, three D torture तो है ही। तो इसमें भी अलग अलग कैटेगरीज हैं। नार्सिसिस्ट सारे एक जैसे नार्सिसिस्ट नहीं होते हैं, कुछ होते हैं मजबूर नार्सिसिस्ट, कुछ होते हैं मजबूर माता पिता, जो समाज से इतना डरते हैं, इतना डरते हैं कि वो समाज के साथ सारी ज़िंदगी चिपके रहते हैं, फिर भले ही बच्चों को फुल ऑन घोर स्ट्रगल करना पड़े। अब जैसे कि अपने बच्चे को ज़बरदस्ती इंजीनियरिंग की पढ़ाई वो क्यों करा रहे हैं? क्योंकि उनको लगता है कि समाज में जब कोई इंजीनियर बन जाता है तो बहुत बड़ी बात होती है, इंजीनियर की सैलरी बहुत अच्छी होगी, या चलो डॉक्टर बना दो। आज की डेट में लोग अपने बच्चों पे करोड़ों रुपए करोड़ों रुपए खर्च करके उन्हें डॉक्टर बना रहे हैं। क्यों? एमबीबीएस की पढ़ाई करा रहे हैं, क्यों? क्योंकि आगे जाके कमाई अच्छी होगी और लोगों के बीच में जब बोलेंगे कि भाई हमारी बेटी हमारा बेटा डॉक्टर है तो बहुत अच्छा साउंड करेगा। तो ऐसे बहुत से प्रोफेशंस और ऐसी बहुत सी पढ़ाइयाँ वो करा देते हैं। बीच में एमबीए की बड़ी बाढ़ और आंधी आई थी, अगर आपको याद हो। एक समय आया था कि हर इंसान एमबीए ही कर रहा था, बस जिसको देखो एमबीए, जिसको देखो एमबीए, क्योंकि वो बड़ी बात हो गई थी। तो समाज एक प्रोग्रामिंग करता है, मार्केट में नई नई चीज़ें आती हैं, और यही लोग जो समाज से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए होते हैं, जो संसारिक होते हैं, ये इन चीज़ों को देखकर एकदम से अट्रैक्ट हो जाते हैं और कहते हैं कि यार अब हमारा बच्चा यही करेगा, हम तो कर नहीं पाए। कितने ऐसे फिल्म स्टार्स मैंने देखे हैं, उनके माता पिता खुद कभी फिल्म स्टार बनना चाहते थे, नहीं बन पाए तो अपने बच्चे को बना दिया, या बच्चे वे बचपन से ही उसको तालीम देनी शुरू कर दी। छोटा सा बच्चा पालने में उसे डांस कराना सिखाना शुरू कर दिया, उसे गाना, उसके चार वो लगा दिए मास्टर्स, कोई डांस का, कोई सिंगिंग का, कोई हॉर्स राइडिंग का, कोई इसका, कोई उसका, क्योंकि वो खुद नहीं बन पाए या खुद असफल थे या इतनी आगे तक नहीं आ पाए, तो चलो अब इस पर सारा फोकस करते हैं। अब अगर तो वो इनेबल्ड चाइल्ड है, वो भी उसी तरीके का है, उसकी भी वही कार्मिक क्वालिटीज़ हैं, तो तो उसकी और माता पिता की पटरी खूब जमेगी, खूब जमेगी दोस्ती उनकी। पर मान लो ऐसा नहीं होता, जहाँ पे ऐसा नहीं होता तो फिर वहाँ पे विवाद शुरू हो जाते हैं, प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। जैसा कि मैंने कहा, इसकी बहुत सारी डिवीजन्स हैं, इसकी बहुत सारे कैटेगरीज हैं। तो मजबूर माता पिता भी होते हैं जो बहुत हेल्पलेस होते हैं, जो बच्चों के आगे हमेशा मजबूरी ही दिखाते हैं, देखो हम कितने गरीब हैं, देखो हम कितने दुखी हैं, हमें कोई रिस्पेक्ट नहीं करता, कल को तुम जब बड़ी इंसान बन जाओगी या बड़े आदमी बन जाओगे तो ये सब लोग हमारे पैरों पे गिर जाएंगे, ये सब लोग हमारी इज्जत करेंगे। तो एक्चुअली में तो उनको समाज का ठप्पा चाहिए, अपने रिश्तेदारों की वैलिडेशन चाहिए और ये चाहिए कि भाई सबके बीच में हमारा बच्चा अच्छा दिखना चाहिए। अब हम ये भी नहीं कहते कि आप कोई काम ही मत करो, निकम्मे निठल्ले नकारा बन के घूमो इधर से उधर, ये भी नहीं कोई कह रहा। माता पिता का अपना एक संघर्ष है, ठीक है, सुनिएगा मेरी बात को ध्यान से। माता पिता का एक अपना संघर्ष है और आपका एक अपना संघर्ष है। और फिर ये भारत देश है जहाँ पे ये कहा जाता है कि वो भगवान है, ठीक है, उनकी पूजा करनी चाहिए। लेकिन आज की डेट में ऐसे भी माता पिता हैं, ऐसे ऐसे बाप हैं, ऐसे फादर्स हैं जो अपनी ही बेटियों के रेप कर रहे हैं, उनको सेक्सुअली अब्यूज़ कर रहे हैं। तो वो बेटी उसको भगवान कैसे बोले, वो उसकी पूजा कैसे करे? या फिर उन्हीं के मित्र कोई घर पे आते हैं और बच्चों के साथ कुछ बुरा करके चले जाते हैं, और माता पिता को जब बच्चे बताते हैं कि चाचा ने, मामा ने, ताऊ ने या आपके बेस्ट फ्रेंड ने या किसी ने मेरे साथ गलत किया, तो कहते हैं बेटा अपना मुंह बंद रखो, किसी को मत बताना, किसी को मत बताना वरना हमारी बदनामी हो जाएगी। तो बच्चे को सपोर्ट देने की बजाय, बच्चे के लिए स्टैंड लेने की बजाय, कई तो ऐसे होते हैं जो उन लोगों के साथ अपनी दोस्ती और अपना रिश्ता कंटिन्यू रखते हैं, और ये सब वो संतान देखता है, उसका दिल कितना टूटता होगा सोचिए। अब कई दफ़े ऐसा होता है कि जब कुछ माता पिता अपने बच्चों के साथ इतनी बुरी चीज़ें करते हैं तो बच्चा आध्यात्मिक हो जाता है खुद ब खुद, नेचुरली। उसका संसार से मन कट जाता है, उसका दिल टूट जाता है, उसको ऐसा लगता है कि मेरे फादर और मदर या मेरे घर के लोग जो भी हैं, भाई बहन, रिश्तेदार, जॉइंट फैमिली भी हो सकती है, इनको सिवाय दुनियादारी के, सिवाय पैसों के, इनको सिवाय अपनी इज्जत के या अपनी वो जो सोशल इमेज है इसके सिवाय कुछ दिखता ही नहीं। मेरे मन में कितना दुख है, मेरे मन में कितना पेन है, या मैं किस तकलीफ़ से जूझ रहा हूँ या जूझ रही हूँ, ये इनको नहीं दिखता और इनको इससे रत्ती भर फ़र्क भी नहीं पड़ता। तो इस तरह के हार्ट ब्रेक की वजह से भी कुछ लोग जो है वो असेंशन वर्ल्ड में चले जाते हैं। कई लोगों को तो बहुत सालों तक पता भी नहीं चलता कि उनके साथ क्या हो रहा है, जब तक कि उनकी लाइफ में एक ऐसा पार्टनर नहीं आ जाता जो उनके नार्सिसिस्टिक पेरेंट की हूबहू कॉपी हो। शक्ल से भले ही ना हो पर बिहेवियर पैटर्न बिल्कुल सेम। जैसी उस व्यक्ति की मान लो माँ है, एकदम क्रूअल, एकदम ग्रीडी, एकदम लोभी, लालची, गॉसिप करने वाली, सब में आग लगाने वाली। अब वो लड़का सोचता है कि मैं ज़िंदगी में कोई भी काम करूँगा बट अपनी माँ जैसी औरत से शादी नहीं करूँगा, और बाद में उसकी शादी ऐसी ही किसी लेडी से हो जाती है, किसी औरत से हो जाती है।
और घर में पूरा कलेश का माहौल है। बट क्यों नहीं उसे पता चलता? क्योंकि नार्सिसिस्ट बहुत अच्छे होते हैं एक्टिंग करने में। Narcissism is all about acting and illusion, क्योंकि नार्सिसिस्टिक की दुनिया में कुछ सत्य होता ही नहीं है। तो जैसे कि मैंने कहा, कुछ होते हैं बेचारे माँ बाप जो समाज के भय में रहते हैं, इतना डरते हैं समाज से, दुनियादारी से, लोगों से, लोगों के सामने वो कैसे दिख रहे हैं। शादी करेंगे तो बहुत ग्रैंड करेंगे, मतलब कि लाखों रुपए खर्च कर देंगे शादी में, लेकिन लोन लेके, और फिर पूरी ज़िंदगी वो लोन भर रहे हैं, पूरी ज़िंदगी खुद भी टॉर्चर हो रहे हैं। और आप खुद सोचिए, जिस बच्चे की शादी को कराने के लिए लोन लेना पड़े, दहेज देना पड़े, क्या उसके फैमिली वाले कभी उसे खुश रखेंगे? तो जाहिर सी बात है संतान भी कभी खुश नहीं होती। वो घर आती बार बार अपने मायके आती है, या जो भी, जैसे भी लड़की ख़ास तौर से दहेज तो लड़कियों को ही दिया जाता है, बार बार आती है, बार बार रोती है, बार बार कहती है आज मेरे साथ ये हो गया, आज मेरे साथ वो हो गया, मेरे मेरे सास ससुर ने मुझे ऐसा कह दिया, मेरे पति ने फिर मुझसे डिमांड करी है, अब वो कह रहे हैं कि उन्हें दस लाख की कोई चीज़ चाहिए है, अब वो कह रहे हैं उन्हें सबको सोने की चेन चाहिए। मतलब ये चलता ही रहता, ऑनगोइंग रहता है। इसमें भी अलग अलग कैटेगरीज हैं। कई दफ़े एक बहुत ही अमीर घर की लड़की या कोई बहुत ही अमीर घर का लड़का, बहुत ही रिच, को किसी नॉर्मल एवरेज से प्यार हो जाता है। उसके बाद वो मान लो वो जो नॉर्मल एवरेज है वो उससे शादी नहीं करना चाह रहा, लेकिन घर वाले इतने इम्प्रेस होते हैं उसके धन से और उसकी संपत्ति से, वैभव से, ऐश्वर्य से, तो कहते हैं यार इतना अच्छा रिश्ता तुम कैसे छोड़ दोगे, देखो कितनी अमीर पार्टी है। तो वो अमीर पार्टी के चक्कर में शादी करा देते हैं। पर ज़िंदगी भर जो उनकी संतान होती है, भले ही अमीर घर में चली जाती है, पर बार बार वो ताने ही खाती है कि तुम तो गरीब घर से आए थे, तुम तो गरीब घर से आते। अरे तो फिर शादी करी क्यों थी अगर गरीब घर के लोग नहीं पसंद थे तो, या थोड़ा स्टैंडर्ड कम था कि तुम्हारी फैमिली का तो इतना स्टैंडर्ड नहीं था, फिर भी हमने कर ली तुमसे, हमें तो तुम पसंद आ गई या आ गए, जो भी उन्होंने रीज़न दिया हो, ठीक है। फिर आते हैं वो वाले माँ बाप जो बिल्कुल भी मजबूर बेचारे नहीं होते, क्योंकि जो मजबूर बेचारे होते हैं ये हमेशा ही हेल्पलेस ही रहते हैं, हमेशा ही रोते धोते रहते हैं। और ये भी बहुत टॉर्चरस हो जाता है, क्योंकि उनके हेल्पलेसनेस और उनके रोने धोने की वजह से, उनकी वीकनेसेस की वजह से उनके बच्चे कभी ग्रो नहीं कर पाते, वो भी दुनिया के आगे वीक ही बन के रह जाते हैं और तड़पते रहते हैं, ठीक है। फिर आते हैं ईगोटिस्टिकल माँ बाप, जिनकी बहुत बड़ी ईगो होती है और जो कभी गलत होते ही नहीं है, जो सिर्फ अपना ही सोचते हैं, अपना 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 अपना। अब आप मुझसे बोलोगे कि आप नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ के बारे में क्यों बता रहे हो, आजकल की दुनिया में तो ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हैं जो अपने माता पिता को रोड पे छोड़ देते हैं, जो उन्हें वृद्धाश्रम में छोड़ देते हैं, जो उनका ध्यान नहीं रखते हैं, कहते हैं ना ऐसा। लेकिन मैं आपको एक बात आज बोलूँगी, बहुत पते की बात है। उन बच्चों ने किससे सीखा अपने बूढ़े बुज़ुर्गों का निरादर करना, अपमान करना? उन बच्चों ने किससे सीखा अपने बूढ़े बुज़ुर्गों को वृद्धाश्रम में छोड़ना चाहिए?
क्या संस्कार उन्हें मिले, क्या अपब्रिंगिंग मिली। इसमें से कई तो ऐसे होते हैं जो वही होते हैं जो ओवर पैम्पर्ड होते हैं, जिनके माता पिता ने उन्हें बहुत ज़्यादा पैम्पर किया होता है, इतना पैम्पर किया होता है, इतना पैम्पर किया होता है, इतना पैम्पर किया होता है कि बाद में फिर वही बच्चे उन्हें वृद्धाश्रम में छोड़ के आ जाते हैं। इतना ज़्यादा पैम्पर कर देते हैं वो अपने बच्चों को। फिर बाद में सैड होके, दुखी होके बैठते हैं कि ओह मेरे बेटे ने मेरे साथ ऐसे करा, वैसे करा। एक बहुत अच्छी मूवी भी आई थी, उसमें कुछ ऐसी ही स्टोरी दिखाई थी कि एक माता पिता अपने बेटे को बाहर विदेश भेज देते हैं, विदेश भेज देते हैं बहुत ज़्यादा कर्जा लेके, बहुत ज़्यादा लोन लेके। अच्छा दिखाया माता पिता को, स्टोरी देख के यही लगेगा कि माता पिता कितने अच्छे हैं। लेकिन मैं आपको यही बता रही हूँ कि जो बॉलीवुड वाले हैं, टेलीविज़न इंडस्ट्री वाले हैं ना, ये आध्यात्मिक नहीं है। अगर ये आध्यात्मिक होते तो स्टोरी का एंड कुछ और होता, स्टोरी की भूमिका कुछ और होती। तो वो माता पिता अपने प्यारे सुपुत्र लाडले बेटे को भेज देते हैं। अगर वो माता पिता आध्यात्मिक होते और असेंशन कर रहे होते, इनर वर्क कर रहे होते, तो अपने बच्चे को सीधा सीधा बोलते कि देखो बेटा, हमारी तो हैसियत है नहीं तुम्हें भेजने की, और इस दुनिया में अमीर और गरीब हर तरह के लोग होते हैं, और हम ये भी नहीं कहते कि तुम बहुत हाई फाई बंदे बनो, बहुत अमीर बनो, तुम भी कोई ऐसा ईमानदारी का ही काम करो कि जिसमें भले ही ज़्यादा पैसे ना आए, लेकिन एक अच्छी लाइफस्टाइल हम जी सकें। इस वक्त हमारे पास अपना घर भी है, रहने को छत भी है, मैं कमाता हूँ, तुम्हारी मम्मी घर देखती हैं, तुम भी जाओ, या तो कोई जॉब ढूंढो, या तो कोई कमाई करो, या तो कुछ सोचो, कोई व्यवसाय जोड़ो, लेकिन घर को गिरवी रख के हम तुम्हें विदेश नहीं भेज सकते, क्योंकि इसी घर से आगे जाके हमारा भी चलना और तुम्हारा भी चलना हो सकता है। बट ऐसा नहीं दिखाते, उसमें दिखा रहे कितने कितने अच्छे माता पिता हैं, कितने ओ my God so loving and so kind. अब उस बच्चे को भेज दिया, अब वो कभी उसे स्काइप पे कॉल कर रहे हैं, कभी उसे वीडियो कॉल कर रहे हैं। उसने वहाँ जाके अपनी गृहस्थी बना ली, उसने विदेश जाके अपनी गृहस्थी सजा ली, और जो लोन माता पिता ने उसके लिए लिया था वो चुकाने तक के पैसे रिटर्न नहीं करे। और जब जब माता पिता ने मांगे तो उसने उनको कोसा ही सुनाया ही। इस फिल्म में वो लड़का उनकी इकलौती औलाद होती है, ठीक है। तो मैंने आपको ये एग्जाम्पल भी इसीलिए दिया है क्योंकि मैं ये कहना चाहती हूँ कि पूरे समाज को बदलने की ज़रूरत है। क्यों भेजना है हर किसी को विदेश, क्यों भेजना है हर किसी को ऐसी जगहों में या ऐसे बिजनेसेस में या ऐसे धंधों में या ऐसे जॉब्स में जहाँ पे करोड़ों की कमाई होती। क्या इंसान एक नॉर्मल आजीविका चला के या एक नॉर्मल ज़िंदगी जी के खुश नहीं रह सकता? जैसे हमारे सनातन धर्म में पहले हुआ करता था कि बच्चों को बचपन में ही गुरुकुल भेज दिया जाता था। आजकल गवर्नमेंट स्कूल्स होने के बावजूद माता पिता अपनी बैंड बजवा के भी बच्चों को फैंसी पब्लिक स्कूल्स में भेजते हैं। क्यों? अब ये नार्सिसिज्म नहीं है तो ये क्या है?
जब आपकी इतनी हैसियत ही नहीं है कि वो इतनी फ़ीस पे कर सकें, तो वो फिर क्यों अपनी जेब काट काट के उस बच्चों को वहाँ पे भेज रहे हैं जहाँ पे और अमीरों के बच्चे आएंगे। वो बच्चे उनके सामने तरह तरह के शो ऑफ्स करेंगे, तरह तरह की चीज़ें निकालेंगे, महंगे पेंसिल बॉक्स, महंगे बैग्स, महंगे शूज़, महंगी चीज़ें, महंगा खाना, कैंटीन में जाएंगे आपके बच्चों के सामने, और फिर आपके बच्चे घर आएंगे और बुरा फील करेंगे, अनवर्दी फील करेंगे, इनकॉम्पिटेंट, इनएडिक्वेट फील करेंगे। और फिर आप कहोगे तुम्हें उसको मज़ा चखाना है ना तो फर्स्ट आके दिखाओ। वो अमीर है तो क्या हुआ, तुम इंटेलिजेंट हो, तुम फर्स्ट आके दिखाओ। अरे पर वो बच्चा शायद फर्स्ट आ ही नहीं सकता, शायद उसको फर्स्ट सेकंड थर्ड की रेस में जाना ही नहीं है। लेकिन बचपन से ही एक टॉक्सिक कंपटीशन में बच्चों को डाल दिया जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं आपको इस बीमारी की जड़ तक ले जाऊँ। इस बीमारी की जड़ हमारी सोसाइटी में है, इस बीमारी की जड़ हमारे शो ऑफ में है, इस बीमारी की जड़ है संसार के साथ अत्यधिक चिपकाव। जैसे कि यही बात बेटा और बेटी का डिफरेंस, यही बात कि बेटे को तो हर चीज़ अच्छी मिलनी चाहिए और बेटी को नहीं। पहले जो हमारी सोसाइटी थी वो एक मेट्रियार्कल सोसाइटी हुआ करती थी, यानी कि माँ के नाम से सब कुछ चलता था। जब से ये पितृसत्ता आई है, और मुझे कोई वो नहीं है कि मैं एक एंटी मेल एनर्जी हूँ, मैं तो उन लोगों में से हूँ जो ये कहती है कि अगर विष्णु, महेश और ब्रह्मा हैं, ब्रह्मा जी हैं, ये तीनों हैं, ये किसकी प्रोटेक्शन कर रहे हैं, किसका संरक्षण कर रहे हैं? धरती का, शक्ति का। तो जो भी आदमी अपनी असली एनर्जी में होता है वो फेमिनिन की, वो शक्ति की रक्षा ही करता है, ना कि शक्ति को अपने पैरों के नीचे रौंदता है। ये टॉक्सिक पेट्रियार्की, पेट्रियार्की भी टॉक्सिक होती है और मेट्रियार्की भी, दोनों, ये दोनों इतनी टॉक्सिक होती है कि एक औरत ही औरत की दुश्मन बन जाती है। आदमी तो पहले से एक दूसरे के दुश्मन बने पड़े हैं, वॉर कर रहे हैं, लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, एक दूसरे को ये दिखाने पे उतारू हैं कि मैं तुमसे बेटर हूँ, मेरे पास ज़्यादा बल है, मेरे पास ज़्यादा धन है, मेरे पास ज़्यादा ब्यूटीफुल गर्लफ्रेंड्स हैं या वाइफ हैं या औरतें हैं। कुछ तो ऐसा कर रहे हैं। और कुछ है कि जलन के मारे जो औरतें हैं वो अपने ही घर की बहू बेटियों से जल रही हैं इतना ज़्यादा। फिर आती है बात शादी करने की, घर बसाने की, रिलेशनशिप्स की। तो लोगों को भी ये समझना ज़रूरी है कि जिस तरह की एजुकेशन सिस्टम में आजकल के बच्चे पढ़े हुए हैं वो पढ़ ही रहे हैं गोबर। एक्चुअली गोबर तो बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत ही बढ़िया चीज़ है गोबर तो, वो तो खाद है। I take my word back. वो पढ़ ही रहे हैं कचरा कूड़ा, तो आप उनसे कैसे उम्मीद कर सकते हो कि वो कोई अच्छी चीज़ सीखेंगे? जो टीवी सीरियल्स आप देख रहे हो, जो फिल्में आप देख रहे हो, उसमें क्या दिखा रहा है? उसमें सिर्फ लस्ट दिखाया जा रहा है लड़के लड़कियों के बीच में। तो बड़े होके वो क्या करेंगे? जैसे ही उनकी प्यूबर्टी आएगी उनके अंदर भी वही अरमान जगेंगे, क्योंकि घर में सब बैठ के उस कंटेंट को एंजॉय कर रहे हैं, मूवीज़ देखने जा रहे हैं साथ में, थिएटर में रोमांस देख रहे हैं माता पिता बैठ के बच्चों के साथ, तो वो बच्चे क्या सीखेंगे? तो अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे भी आपको बुढ़ापे में छोड़ ना दे वृद्धाश्रम, तो इतने काबिल बनिए, इतने इंडिपेंडेंट बनिए कि आप उनको बोले कि जाओ बेटा अपनी ज़िंदगी जियो।
अब हम अपना जीवन खुद जिएंगे। और संतानों में भी, बच्चों में भी ये क्वालिटी होनी चाहिए कि वो अपने माता पिता की अच्छे से देख रेख करें। और रही बात उन लोगों की जिनको मैं इस वक्त केटर कर रही हूँ, जो नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ के गहरे शिकार हैं, मतलब गहरे नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ के भयंकर रूप से पीड़ित हैं, उनको मैं यही कहना चाहूँगी कि आपके माता पिता जो हैं वो ऊपर हैं, यानी कि भगवान हैं, और जो नीचे हैं, जो धरती पे आपको मिले हैं, आप ये समझिए, ये जानिए कि उनको सिर्फ दुनिया की पड़ी है, आपकी नहीं। तो वो खुद कितने दुखी हैं अगर वो आपके अच्छे मन को नहीं देख सकते, आपकी आध्यात्मिक ऊर्जा को नहीं देख सकते, अंधे हैं, आपकी सेवा भाव को नहीं देख सकते, आपके इनर वर्क को नहीं देख सकते हैं, आपकी स्पेशल क्वालिटीज़ को वो नहीं देख पा रहे, तो उनसे ज़्यादा दुखी इस वक्त कौन हो सकता है, ये बताइए। जाहिर सी बात है वो खुश नहीं है, वो भी कहीं ना कहीं समाज से जुड़े और एक डिस्टॉर्टेड वे में जुड़े हुए हैं। समाज से जुड़ना कोई बुरी बात नहीं है, after all human being is a social animal, right. किसी की मदद करना, किसी से खड़े होके बात करना, किसी का सुख दुख बांटना, ये सब भी सेवा में ही आते हैं। लेकिन कितने लोग ऐसा करते हैं? पेरेंट्स के अंदर जो ये डर है, ये डर वो पास ऑन कर रहे हैं, फिर वही बच्चे पेरेंट्स बनते हैं। इसीलिए मैंने शुरू में ही कह दिया था कि ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता हुआ आ रहा है, ये जनरेशनल कर्स है दोस्तों, ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता हुआ आ रहा है। ये डर, ये भय, ये आपके अंदर कहाँ से आया? उनसे, उनके अंदर किससे आया? उनके माता पिता से, उनके माता पिता के अंदर किनसे? उनके भी माता पिता से। और अब अब आपके थ्रू ये आगे जाएगा आपके बच्चों पे। तो अब आपको केयरफुल रहना है। सबसे पहली बात तो आपको इस कर्स को, इस श्राप को वहीं पे रोकना है अपने तक, पहली चीज़। दूसरी, एक्सपेक्टेशंस बहुत हर्ट करती हैं। अगर आप किसी से उम्मीद लगाते हो और वो इंसान कभी भी आपकी उम्मीद को पूरा नहीं करता, तो हर्ट कौन होंगे? आप। इसीलिए धीरे धीरे जब भी कोई बुरी सिचुएशन होती है, आपका दिल टूटता है, आपको पता चल गया हंड्रेड परसेंट, वन थाउजेंड परसेंट कि सामने जो लोग हैं वो ऐसे ही हैं, वो नहीं बदलेंगे, वो नहीं सुधरेंगे, चाहे आप उनके लिए कितना भी अच्छा अच्छा करें, चाहे आप उन्हें कितने ही प्रेम भाव से क्यों ना ट्रीट करें, उनका कितना ध्यान रखें, उनकी कितनी केयर करें, वो कभी भी आपको वो वाला प्यार रिटर्न में नहीं दे सकते, क्योंकि उनके अंदर ही नहीं है वो प्यार। अगर उनके अंदर होता तो आपकी और उनकी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी ऐसी नहीं होती, ऐसी मिसमैच नहीं होती। तो बेस्ट तरीका है कि आप उनसे उम्मीद ही मत लगाओ, जो भी करो खुद करो, इंडिपेंडेंट बनो, जैसे तैसे करो, उनके बिना ही करके दिखाओ। अगर वो आपका साथ देते हैं तो अच्छा, तब भी अपने दायरे में रहो, अपना मन ही मत जोड़ो, क्योंकि अगर आपने ये मन उनसे जोड़ा तो आप ही आंसू बहाओगे, वो नहीं। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो अपना आगे मूव ऑन हो जाएंगे, क्योंकि वो ऑलरेडी मूव्ड ऑन हैं। वो संसारिक दुनिया में मूव्ड ऑन है, वो उसमें बहुत खुश हैं, वो अपनी उस लाइफ को, मटीरियलिस्टिक लाइफ को जी रहे हैं, उन्होंने उसे चुन लिया है। अगर आपको मान लीजिए शादी नहीं करनी, जैसा कि यहाँ मुझे क्वेश्चन में बताया है, तो अगर आप अभी भी उन पे आश्रित हैं, आप मान लीजिए उनके घर पे रहते हैं, तो वो बार बार आपको कहते हैं कि अगर हमारे घर में रहना है तो हमारे रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे, हमारे साथ रहना है तो फिर शादी करनी पड़ेगी, तो आप फिर उनके साथ मत रहिए, सिंपल। अब तो ये वो ज़माना भी नहीं रहा, ये वो दुनिया भी नहीं रही। आजकल तो पूरे हर सिटी में, हर मेट्रो सिटी में कितने लोग दूसरे शहरों से, दूसरे गाँवों से, जगह जगह से आके अपना करियर बना रहे हैं। तो आपने एक, एक और ने बना लिया तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा। आप अपना करियर खुद बनाइए, आप अपनी मेहनत खुद कीजिए। अगर वो मान लो आपको कहते हैं कि ठीक है फिर हम तुम्हें बॉयकॉट कर देंगे, हम तुम्हें कहीं नहीं बुलाएंगे, क्योंकि जब भी आप किसी शादी में, किसी प्रोग्राम में, किसी फंक्शन में जाते हो तो रिश्तेदार आपको इस तरह के सवाल पूछते हैं कि बेटा शादी कब करोगे, बेटा मुन्ना कब आ रहा है, what ever something like that, या अब तुम क्या जॉब करो। ये सिर्फ शादी और बच्चे तक सीमित नहीं है, ये वाली इंटरफेरेंस हर चीज़ में होती है कि कितना कमा लेते हो बेटा आजकल, क्या चल रहा है। तो आप उस चीज़ को ऐसे लीजिए कि यार मुझे इन लोगों से इंटरेक्शन ही नहीं करना, मुझे इनसे ज़्यादा बात ही नहीं करनी। अगर वो कहते हैं कि हम तुम्हें बॉयकॉट कर देंगे तो बॉयकॉट हो जाओ, ज़्यादा खुश रहोगे, वो आपका पीछा छोड़ देंगे खुद ही। और तीसरा एक और तरीका है, उनकी बातों को सीरियसली लो ही मत। आप उनकी बातों को ज़्यादा सीरियसली इसलिए भी ले रहे हो क्योंकि आप उनसे जुड़े हुए हो, आपके मन में अभी भी उनको लेके अटैचमेंट है, उस अटैचमेंट को छोड़ दो। मेरी ग्रेट ग्रैंड मास्टर ने अमृतवाणी नाम की एक लघु किताब में, स्मॉल बुक में लिखा है, लघु पुस्तिका, बहुत प्यारी बुक है, पढ़िएगा कभी। राम नाम के ऊपर है, कैसे असेंशन होता है, कैसे कुंडलिनी जागृत होती है, पूरी साइंटिफिक प्रोसीजर है, साइंटिफिक प्लस आध्यात्मिक। So it is a beautiful treasure of indigenous metaphysics. उसमें उन्होंने ये बात लिखी है कि मात पिता बांधव सुदारा, धनजन साजन सखा प्यारा, अंत काल दे सके ना सहारा, राम नाम तेरा तारन हारा। मतलब कि कोई भी आपके साथ नहीं आएगा एंड में, जब आप मर रहे होगे ना तो आपको अकेले ही मरना है। सिमिलरली जब आप दुखी होते हो ना तब कोई साथ नहीं होता। नानक दुखिया सब संसार, सुखिया वही जिस नाम आधार। इंग्लिश में भी एक सेइंग है, cry and you are alone, laugh and the whole world is laughing with you, है ना। तो जब आप हंसते हो ना तो सब आ जाते हैं हंसने, जब आप रोते हो ना तो आपके साथ कोई नहीं होता। तो ये जो दुख है ना ये बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि इसी दुख की वजह से आप इस तरीके का कंटेंट देख रहे हो और इनर वर्क कर रहे हो और उसकी उसकी पाथ पे चल रहे हो। अब आप अब आप माया की राक्षस की पाथ में नहीं चल रहे हो। ये जो कंट्री है ना इसमें माया भी बहुत स्ट्रांग है, यहाँ की माया नगरी बहुत स्ट्रांग है। इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड की आज की डेट में माया नगरी बहुत स्ट्रांग है। 2020 से माया का प्रभाव कम हो रहा है, सनातन धर्म फिर से आगे आ रहा है, मेटाफिजिक्स फिर से आगे आ रही है, लेकिन अभी भी प्रभाव है। अभी भी लोग टेलीविज़न सीरियल्स में जब किसी कपल को देखते हैं तो उनको लगता है ये सचमुच का कपल है, और फिर उसके लिए लड़ने लग जाते हैं इंस्टाग्राम पे बैठ के।
अजीब अजीब हरकतें करते हैं लोग। अनुपमा रो रही है तो सब रो रहे हैं साथ में घर के लोग। ये नहीं पता कि अनुपमा तो फिक्शनल कैरेक्टर है, वो तो एक टीवी सीरियल का कैरेक्टर है। असली में जो अनुपमा का रोल प्ले कर रही है वो तो अपने घर में खुश है अपने पति के साथ, उसके पति ने उसे नहीं छोड़ा, या वो अपने बच्चों के साथ खुश है। जो रियल में कैरेक्टर प्ले कर रही है जो एक्ट्रेस, वो तो एक एनिमल लवर है, काफ़ी कुछ कर रही है लाइफ में अच्छा, बट वहाँ पे एक हमेशा रोने धोने वाली डिप्रेस्ड महिला का कैरेक्टर है, पात्र है। हो सकता है उन्हें वो पात्र खेलना पसंद है। तो प्ले, नाटक का मतलब क्या है? तो माया जो है ना दोस्तों, वो आपको ऐसा फील कराती कि वो जो नाटक है वो सत्य है। और संसार भी एक माया नगरी है, सबसे बड़ी माया नगरी तो ये संसार ही है। इसमें ऐसा लगता है कि जो भी माया की वस्तु है, जो भी मटेरियलिस्टिक चीज़ है, वो सही है। तो आपके जो अपने लोग हैं वो बेचारे माया से ग्रसित हैं, माया में फंसे हुए हैं, उनके लिए प्रे कीजिए। आप रोइए, आपको रोना आएगा, मैं आपको रोने से नहीं रोकूंगी। आप रोइए, आप थेरेपी भी कीजिए, क्योंकि जब आप नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ थेरेपी में जाएंगे तो ना जाने कितने ऐसी चीज़ें निकल निकल के आएंगी कि आप बोलोगे ये मैं अकेले कैसे ठीक करूं, इतने सारी प्रॉब्लम्स, इतने सारी इवेंट्स और सिचुएशंस के लिए मुझे किसी की हैंड होल्डिंग चाहिए, मुझे किसी स्पिरिचुअलिस्ट थेरेपिस्ट की हैंड होल्डिंग चाहिए, मुझे उसकी नहीं चाहिए जो मुझे गोलियां खिला दे, साइकोलॉजिस्ट या साइकियाट्रिस्ट। क्योंकि कई लोग वहाँ से आके भी आए हैं मेरे पास कि भैया उन्होंने तो हमें पता नहीं कौन कौन सी गोलियाँ दे दी, उसके बाद हम और परेशान हो गए हैं। आध्यात्मिकता ही एक ऐसी जड़ी बूटी है, एक ऐसी दवाई है, क्योंकि आध्यात्मिकता बनी ही अनकंडीशनल लव पे है। Unconditional love, love is the only medicine that can heal all the sickness of this planet. इस दुनिया की सारी बीमारियों को प्यार ही ठीक कर सकता है, और वो प्यार आपके अंदर है। आप उस प्यार को उन लोगों में ढूंढ रहे हैं जो पूरी तरीके से माया के वश में है या फिफ्टी परसेंट ही सही माया के वश में अभी तक हैं। उनके लिए रुपया, पैसा, सोना, चांदी, रिश्ते, नाते, प्यार, वफा, उनके लिए ये सारी दुनिया भर की चीज़ें, गाड़ियाँ, बैंक बैलेंस, बड़े बड़े बंगलोज, यही मैटर करते हैं। तो आपका सच्चा मन उनके लिए कैसे मैटर करेगा? आपके मन का भाव उन्हें कैसे समझ आएगा? नहीं आ सकता दोस्तों, नहीं आ सकता। और मैं कोई बड़ी डिफरेंट बात नहीं कर रही हूँ, मेरे पास तो देखिए आपके सामने लाइव सेशन में क्वेश्चंस हैं, कमेंट सेक्शंस में क्वेश्चंस भरे हुए हैं, यानी कि कितने सारे लोग तड़प रहे हैं इस प्रॉब्लम से, जूझ रहे हैं इस प्रॉब्लम से। और इसी सदी में क्यों, पहले क्यों नहीं? क्योंकि ये सदी है असेंशन की, ये अब जा रहा है धरती असेंशन की तरफ। तो जाहिर सी बात है कुछ लोग अपने आप नेचुरली आध्यात्मिकता की तरफ खींचे चले जा रहे हैं, उन्हें कोई रोक ही नहीं सकता। तो वो सवाल पूछते हैं क्यों, क्यों इतना शो ऑफ, क्यों इतनी दुनियादारी, क्या पत्थर का दिल है क्या लोगों का? अगर उनका दिल पत्थर हो चुका है संसारिक चीज़ों के पीछे, तो आप भी अपना दिल पत्थर का बना लो, क्योंकि पत्थर में ही भगवान आते हैं दोस्तों, पत्थर में ही भगवान आते हैं।
उनका जो दिल पत्थर का बन रहा है ना, वो गलत चीज़ पे पत्थर का बन रहा है। मतलब वो इमोशनली पत्थर के बन रहे हैं, वो सत्य के प्रति पत्थर बन रहे हैं, तो वो पत्थर एक्चुअली में बन ही नहीं रहे हैं, वो कांच बन रहे हैं या वो कांच के पीछे भाग रहे हैं। उनको लग रहा है everything that glitters is gold, जो भी चमकती वस्तु है वो सोना है, जो सामने सोना है वो उन्हें दिखाई नहीं दे रहा। और सोने को भी तपना पड़ता है कुंदन बनने के लिए, आपको भी तपना पड़ेगा। और इसीलिए तपस्या शब्द तपने से बना है, तप शब्द से तपस्या बना है। आपको भी जलना पड़ेगा, आपको भी सैक्रिफाइस करना पड़ेगा, आपको भी डिटैच होना पड़ेगा, आपको भी छोड़ना पड़ेगा। आप जो भी कर रहे हैं ना इन सब के लिए करना बंद कर दो और उम्मीद भी मत लगाओ किसी से। क्यों करनी किसी से एक्सपेक्टेशन? अगर आप एक बात बताइए, अगर आपको गीता पढ़नी है तो आप पढ़िए ना, आप फोर्स क्यों कर रहे हैं किसी और को पढ़ने के लिए? अगर आपको नाम जपना है तो आप नाम जपिए, अगर आपको ध्यान के लिए कहीं जाना है तो आप जाइए, सबको खींच के मत ले जाइए, ना तो वो आएंगे ना फिर वो आपको करने देंगे। ये असेंशन जर्नी, ये inner work journey, individualistic journey है, ये आपकी खुद की जर्नी है। और ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं, ये डिस्ट्रैक्शंस आपको मिलेंगी ही मिलेंगी। खुद को हील करने से मत डरिए। हीलिंग एक बहुत ही डिफ़िकल्ट जर्नी होती है कभी-कभी, पर जैसा कि मैंने कहा, रोने के बाद दिल हल्का ही होता है। आदमी रोता है तो उसे अच्छा लगता है, पर वो जो पीक पॉइंट आता है जिसकी वजह से वो रोता है, उस पॉइंट से मत डरिए। आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, और मैं तो कहती हूँ माफ़ भी कर दीजिए, सबको माफ़ कर दीजिए, क्योंकि वो सब विक्टिम्स ऑफ विक्टिम है, वो भी लाचार हैं। जैसे मैंने कहा, कुछ मजबूर माँ बाप हैं तो कुछ ईगो वाले माँ बाप हैं, कुछ हिरण्यकश्यप जैसे हैं, मैं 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 अहंकारी, तुम्हारा विष्णु नहीं है, तुम्हारे नारायण नहीं है, तुम्हारे भगवान नहीं है, मैं हूँ भगवान, तुम्हारा बाप ही तुम्हारा भगवान है। और ये बड़ा अच्छा सीन था, मैंने देखी थी जब शो देखा था, तो वो अपनी गोद में अपने लैप पे बैठाते हैं हिरण्यकश्यप। हिरण्यकश्यप प्रहलाद को अपनी लैप पे बिठा के बोलते हैं कि बताओ बेटा अपने पिता के बारे में। तो कहते हैं मेरे पिता महान है, वो कहते हैं मेरा पिता महान है, पिता तो पूजनीय होता है, पिता ये होता है, पिता वो होता है। और फिर वो कहते हैं और ये भी तो बोलो कि तुम्हारे पिता भगवान हैं। कहते हैं नहीं, भगवान तो सिर्फ नारायण है। तो बस यहीं पे दोनों की वॉर शुरू होती है। हिरण्यकश्यप और प्रहलाद की कहानी इसलिए भी अच्छी क्योंकि बहुत से लोगों के साथ यही प्रॉब्लम चल रही है कि वो करते कुछ हैं, जैसे कि ये माया का व्यापार था हिरण्यकश्यप का। एक मायावी असुर राजा यही चाहता था कि उसकी गद्दी को उसका बेटा ही संभाले, पर बेटे ने गद्दी छोड़ दी और लग गया भक्ति में, सब कुछ छोड़ दिया, भक्ति में लग गया। तो ये बात हिरण्यकश्यप से बर्दाश्त नहीं हुई। हिरण्यकश्यप एक एक्सट्रीम एग्जाम्पल है। मैं ये नहीं कह रही अब आपके सबके माता पिता हिरण्यकश्यप है, नहीं, मैं वो नहीं कह रही आपको, इसको उस वे में मत ले लेना। फिर फिर उसके लिए फिर आपको नारायण को इतना प्रसन्न भी करना पड़ेगा जितना प्रहलाद ने किया है। फिर प्रहलाद जितना राम नाम भी जपना पड़ेगा, फिर उतना ही संयम लाना पड़ेगा, फिर उतनी पेशेंस लानी पड़ेगी, उतना धैर्य लाना पड़ेगा। इतना हो जाए कि प्रहलाद के कहने पे भगवान एक पिलर में आ गए।
है ना, यही स्टोरी है। हम लोग प्रहलाद तो बनना चाहते नहीं, पर हमें प्रहलाद वाले प्रिविलेजेस सारे चाहिए। ये भी हमारी एक कमज़ोरी है। तो इनर वर्क तो देखिए अकेले रह के ही होगा, वैराग्य में ही होगा। उसके लिए आपको सेवा करनी पड़ेगी, साधना करनी पड़ेगी, रिसर्च वर्क करना पड़ेगा। अगर आपको कोई अच्छा लाइफ पार्टनर मिल जाता है जो आप ही के जैसा हो, आपको अंडरस्टैंड करता हो, तो बहुत अच्छी बात है। वरना मैं तो कहती हूँ आपको बहुत से ऐसे मित्र मिलेंगे, बहुत से ऐसे मित्र मिलेंगे, बहुत से ऐसे शुभ चिंतक मिलेंगे जो बिल्कुल आप ही की विचारधारा के होंगे। आपको कभी लगेगा नहीं कि आप इस रास्ते पे अकेले हो। और ये तो बड़े सौभाग्य की बात होगी दोस्तों कि अगर आपके घर में ही ऐसे लोग हों, अगर आपके घर में ही तपस्या करने वाले लोग हैं, आपके घर में ही आध्यात्मिक लोग हैं, आपके घर में ही सेवा करने वाले लोग हैं, तो फिर तो ये तो बहुत अच्छी बात है। और देखिएगा आपके और उनके भी मतभेद हो सकते हैं। जब आपके और उनके मतभेद हो सकते हैं तो आध्यात्मिक और संसारिक के मतभेद क्यों नहीं हो सकते। तो इसीलिए इनको इतना सीरियसली ही मत लो। और अगर आपको लगता है कि इनसे शेयर करने से कुछ प्रॉब्लम होती है तो शेयर ही मत करो। स्ट्रॉन्ग तो बनना पड़ेगा आपकी, क्योंकि बचपन की आदत है उनको प्लीज़ करने की। बचपन से आप एज अ चाइल्ड आप उनका ध्यान रख रहे हो, आप उनको प्लीज़ कर रहे हो, उनकी सेवा कर रहे हो, उनको हर तरह का सुख प्रदान करने की कोशिश कर रहे हो, उनके साथ इमोशनली हो। जैसे मेरे इंग्लिश चैनल पे किसी लड़की ने बड़ा अच्छा कमेंट लिखा था उस दिन, जिसको पढ़ के मैं थोड़ी इमोशनल भी हो गई थी। उसने ये लिखा था कि उसकी मदर जो थी, जब वो बहुत छोटी थी, चार से पाँच साल की बच्ची थी, वो अपने पापा से बहुत प्यार करती थी। तो वो एक दिन स्कूल से वापस आई तो उसकी माँ जो थी वो बैठी हुई थी बेड पे और रो रही थी फूट फूट के। तो जब माँ रोने लगी तो जाहिर सी बात है चार पाँच साल की बच्ची ने पूछा अपनी माँ से, या शायद छः साल की थी, पूछा अपनी माँ से कि मम्मा मम्मा आपको क्या हुआ, आप क्यों रो रहे हो। तो माँ का शायद किसी से अफेयर चल रहा था या वो माँ किसी और से प्यार करती थी, फादर से नहीं करती थी। तो माँ ने दहाड़े मारते मारते बोल दिया रोते रोते कि मैं तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करती हूँ, मैं किसी और से प्यार करती हूँ और मैं कभी तुम्हारे पापा से प्यार नहीं कर पाऊँगी, मैं हमेशा उससे ही करूँगी जिससे मैं करती हूँ। तो बच्ची ने बोला कि अगर पापा को पता चल गया तो मम्मी क्या होगा। तो माँ ने बोला कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम ये बात अपने पापा को कभी मत बताना। तो अब देखिए दोस्तों, वो लड़की अब बड़ी हो गई है और वो मेरे इंग्लिश यूट्यूब चैनल पे ये कमेंट शेयर कर रही है, जिसको पढ़ के कितने सारे लोग इमोशनल हो गए। क्यों क्यों कहा उसकी माँ ने एक छः साल की बच्ची को ये सब बताने की क्या ज़रूरत थी? पर ये सभी लोग करते हैं, बच्चों के आगे रोते हैं, बच्चों के आगे अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं, उस बेचारे बच्चे को क्या पता। करो, पर जेन्युइन प्रॉब्लम शेयर करो जिसका सोल्यूशन भी बच्चे के आगे आप निकाल के दिखाओ। बच्चे की ये हैबिट मत बनाओ कि बस प्रॉब्लम है और रो रहे हो। बच्चे को ये भी दिखाओ कि अगर प्रॉब्लम है, चैलेंज है, तो हम उसे लड़ेंगे, हम सोल्यूशन निकालेंगे और हम इसका कुछ ना कुछ इसको सॉल्व करेंगे। तो वो बच्चा भी बड़े होके प्रॉब्लम पे कम ध्यान देगा और सोल्यूशन पे ज़्यादा।
अब न जाने ऐसे कितने फादर्स हैं बच्चों के आगे ड्रिंक करते हैं, स्मोक करते हैं, ना जाने ऐसी कितनी माँ हैं जो सारा दिन बच्चों के आगे गॉसिप करती हैं पड़ोसियों की, इधर उधर की। और फिर जब ये लोग रिश्तेदारों से मिलते हैं या कहीं जाते हैं तो सबके सब एकदम शरीफ बन जाते हैं। तो बच्चा ये सब देखता है। आपको क्या लगता है उसने नोटिस नहीं किया कि कल ही मम्मी मेरी इस रिश्तेदार की इतनी बुराई कर रही थी और आज ही इस रिश्तेदार से देखो कितना हंस हंस के बात कर रही हैं। नोटिस नहीं करता? वो करता है। कल ही मेरे पापा गालियाँ दे रहे थे कि वो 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 क्या दिखाएगा करके, वो तुम्हारा चाचा या तुम्हारा मामा या तुम्हारा ताया जो मैं हूँ वो तो यूज़लेस है, उसको तो बनाया ही मैंने है। और जब अगले दिन वो सामने आ जाते हैं तो नमस्ते जी, आइए बैठिए जी, चाय पीजिए, समोसा खाइए। तो आपको क्या लगता है बच्चे पे क्या असर होगा? तो अगर आप वही बच्चे हैं जो इस नार्सिसिस्टिक संसार से अब्यूज़ हो चुके हैं, तो आप अपने आप को हील कर सकते हैं अपने चक्रास को अलाइन करके। आप अपने चक्रास पे काम कीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा अपने आप धीरे धीरे। हर अच्छी चीज़ को होने में समय लगता है, तो अपना दिल छोटा मत कीजिए, निराश मत होइए, अपने आप को समय दीजिए, इनर वर्क कीजिए। कोई दिन डिफ़िकल्ट होते हैं तो उसे झेल लीजिए, धीरे धीरे सब ठीक होता जाएगा। और वही लोग जो आज आपसे नाराज़ हैं, या फिर वही लोग जो आपको भाव नहीं दे रहे, आपको घास नहीं डाल रहे, या फिर वही लोग जो आपको बिल्कुल अंडरस्टैंड नहीं करते, मैं ये नहीं कहती एक दिन ऐसा चमत्कार होगा कि वो सब आपके पैरों पे आ जाएंगे, नहीं, हमारे को किसी को अपने पैरों पे नहीं लाना। इनर वर्क करने वाला, असेंशन करने वाला ये सब नहीं सोचता। इनर वर्क करने वाला ये सोचता है कि भैया जिसको जो करना करो, खुश रहो, बस मैं परेशान ना हूँ या मुझे कोई फ़र्क ना पड़े, मैं सिर्फ अपने असेंशन जर्नी पे ध्यान दूँ, मैं सिर्फ सोर्स के साथ इंटीग्रेशन पे ध्यान दूँ, बाकी मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं है। भैया जिसको जो करना करे, आठ बिलियन लोग हैं, किस किस को बदलते फिरेंगे। उनके लिए भी आप एक loving and kind attitude show कीजिए कि ठीक है भैया, भगवान इनको अच्छा रास्ता, सही रास्ता दिखाए और इस जन्म में ना सही किसी ना किसी जन्म में इनका उत्थान होए, बल्कि इसी जन्म में हो जाए तो बहुत ही अच्छा। फिर भी मैंने देखा है कि जब हम बदल जाते हैं तो बाकी लोग भी कहीं ना कहीं बदल जाते हैं, क्योंकि हम बदल गए, क्योंकि अब हम उनसे इतने आसक्त नहीं हैं, क्योंकि अब हमें उनके साथ इतना राग नहीं है, या अब हमें उनके साथ इतना द्वेष नहीं है, हमारी उनके साथ आसक्ति ही नहीं रही तो हमें क्या फ़र्क पड़ेगा वो क्या कहें या क्या बोलें। और फिर हमें धीरे धीरे नज़र में आएगा कि लोगों में प्यार की कितनी कमी है, ये कितने दुखी हैं बेचारे, पूरा संसार कितना दुखी है। तब आपकी अलग सोच हो जाएगी, फिर अलग इंटेंशन से आप बात करोगे, ठीक है। तो यहीं पे मैं इस सेशन को क्लोज़ करती हूँ। अगर आपको मेरे साथ personal session लेने हैं, अपनी ट्विन फ्लेम जर्नी से कनेक्टेड अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, स्टार सीड असेंशन जर्नी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, तो आप personal session भी ले सकते हैं और फिर therapies भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये मेरा ईमेल एड्रेस है जो यहाँ पे लिखा हुआ है और नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल्स है। क्योंकि मेरा चैनल ग्लोबली भी बहुत लोग देखते हैं, इसीलिए जो फ़ीस है वो यूएसडी में है। ये फ़ीस जो है ये सोच समझ के बनाई गई है, क्योंकि बहुत सारी मेहनत, बहुत सारा काम जाता है।
इन सब चीज़ों को करने में लोग बहुत ज़्यादा हैवी एनर्जीज़ के साथ आते हैं और जब वो हंसते हुए जाते हैं तो उसमें मेहनत लगती है। इसीलिए इसे एनर्जी एक्सचेंज कहते हैं, क्योंकि हम अपनी एनर्जी दे के किसी को ठीक करते हैं। तो ये हमारे लिए भी ईजी नहीं होता और हमें भी डेली इनर वर्क करना पड़ता है, क्योंकि इनर वर्क एक लाइफस्टाइल है और असेंशन एक लाइफस्टाइल है। उसके अलावा दो तीन डिस्क्लेमर्स और हैं। पहला तो अपनी जर्नी के बारे में मुझे कुछ मत बताइए, क्योंकि ये सारे जो क्वेश्चंस आपके हैं, जो ये इंट्यूटिव रीडिंग हम करते हैं, इससे इसके आंसर्स निकाले जाते हैं टारो कार्ड की मदद से, ऑटो रीडिंग और राइटिंग की मदद से, और साथ में इंट्यूटिव रीडिंग और Psychic एबिलिटीज़ की मदद से। इसके अलावा इसमें रिसर्च वर्क गया है, बहुत सालों का स्टडीज़ की गई हैं। तो अगर हमें पहले से ही सब कुछ पता होगा तो फिर हम सही आंसर कैसे देंगे, राइट? वो चीज़ें हम सेशन के अंदर सेशन के अंदर घुस के डिस्कस करेंगे। अगर आप बाहर से हैं तो आप पेपैल लिंक को यूज़ करिए, और अगर आप इंडिया से हैं तो आप मुझे ईमेल लिखिए, so that I can give you my Paytm and GPay details. I will see you soon in another one. One love, peace out and Jai Shri Ram.